मंदिर के निर्मान की ये प्रक्रिया राष्ट को जोडने का उपक्रम है ये महोत्सम है विश्वास को विद्द्यमान से जोडने का नर को नारायन से जोडने का लोग को आस्था से जोडने का वर्तमान को अतीद से जोडने का और स्वा को संसकार से जोडने का आज के इस अइतिहासिक बल यूगों यूगों तक दिगंत तक भारत की किर्थि प्रतागा फैराते रहेंगे आज का ये दिन करोडो राम भक्तों के संकल्प की सत्यता का प्रमान है आज का ये दिन सत्य अहिंसा आस्था और बलिदान को न्याय प्रिय भारत की एक अनुपम भेट है कोरोना से बनी स्थित्यों के कारण भूमी पुजन का एक कारकाम अनेक मरियादाओं के बीच हो रहा स्थी राम के काम में मरियादा का जैसा उदाहरन प्रस्तुत्या जाना चाहिए देश ने बैसा ही उदाहरन प्रस्तुत किया इसी मरियादा का अनुपम हमने तब भी किया था जम्मानविय सरवच्च न्यायले ने अपना अइतिहासिक फैसला सुनाया था हमने तब भी देखा था कि कैसे सभी देश स्वाच्चियों ने शांती के साथ सभी की भावनाओं का ध्यान रखते हुए व्यवहार किया था आज भी हम हर तरफ वही मरियादा देख रहे हैं साथियों इस मंदिर के साथ सिर्फ नया इतिहासि नहीं रचा जाना है बल्कि इतिहास खुद को दोरा भी रहा है जिस तरह गिलहरी से लेकर वानर और केवड से लेकर वनवासी बंधों को बगवान राम के विजय का माध्यम बनने का सवभाग्य मिला जिस तरह छोटे छोटे ग्वालों ने बगवान स्री कृष्ट द्वारान गोवर्धन परवर्ध उठाने में बड़ी भूमी कानी भाई जिस तरह मावडे छत्रपती वीर सिवाजी की स्वराज स्थापना के निमित बने जिस तरह गरीब पिछडे विदेशी आकरांतों के साथ नराई में महराजा सुहल देव के संबल बने जिस तरह तलीतों पिछडों आदिवास समात के हर्ग बर्ग ने आज़ादी की लड़ाई में गांदी जी को सहयोग दिया उसी तरह आज देश भर के लोगों के सहयोग से राम मंदिन दिर्वार का ये पुन्यकार्य प्रारंब हुआ है हम जानते हैं जैसे पत्थरों पर स्री राम लिखकर पत्थरों पर स्री राम लिखकर राम सेतु बनाया गया वैसे ही घर घर से गाउं गाउं से सध्धा पुर्वक पुजी शिलाएं यहां वुर्जा का श्रोत बन गई है देश भर के धामों और बंदिरों से लाई गई मिट्टी और नदियों का पवित्र धल वहां के लोगों की वहां के संस्कृति और वहां की भावना है आज यहां की एक अमोग शक्ति बन गई है वाकई वाकई यह न भूतो न भविश्यति है भारत की आस्था भारत के लोगों की सामयित्ता और इस सामयित्ता की अमोग शक्ति पुरी दुनिया के लिए अध्यान का विश्य है शोद का विश्य है